नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel kidney treatment without dialysis में, जहां आज हम आपको बताने वाले हैं कि kidney transplant के बाद मरीज को कैसी डाइट दी जाती है। अपने विषय पर आगे बात करेंगे और जानेंगे kidney transplant के मरीजों की डाइट के बारे में। जब किसी की kidney में खराबी आती है तो लोग इसके लिए allopathy की तरफ भागते हैं, जिसका नतीजा उन्हें dialysis या kidney transplant को झेलना पड़ता है। आपको बता दें कि allopathy इलाज की कोई गारंटी नहीं होती और आपकी kidney पूरी तरह स्वस्थ होगी ये भी संभव नहीं है। allopathy इलाज में सबसे पहले kidney dialysis और उसके बाद kidney transplant करवाना पड़ता है। allopathy इलाज एक artificial प्रोसेस है जो एक निश्चित समय के बाद अपना काम करना बंद कर देती है। आज हम आपको बताएंगे कि kidney transplant के मरीजों की डाइट कैसी होनी चाहिए, साथ ही उन्हें किन बातों का ध्यान रखने की जरूरत होती है। kidney transplant के बाद आपको ध्यान रखना होगा कि आपका वजन न बढ़े, जिसके लिए नियमित आहार और सही व्यायाम करें। हो सकता है आपको 100.6 डिग्री तक बुखार हो तो इसको अनदेखा न करें। kidney में लगातार बना रह सकता है, जिसके लिए तुरंत डॉक्टर के पास जाएं। अगर आपको लगता है कि सर्जरी के स्थान पर सूजन या लाल निशान बन गया है तो इसके लिए आप तुरंत डॉक्टर से मिलें। आपको टांके लगे स्थान से किसी तरह के तरल पदार्थ बहने की समस्या हो सकती है, इसके लिए सही उपचार लें। kidney transplant के मरीज को साफ सफाई का खास ध्यान रखना चाहिए। समय पर दवा लेना और आहार में सही चीजों का सेवन करना जरूरी है। अब आइए जानते हैं कि kidney transplant के बाद आहार में क्या लेना सही होगा। अनाज में धुली मूंग दाल, अरहर दाल, गेहूं के आटे की रोटी और उबले हुए चावल का ही सेवन कर सकते हैं। सब्जियों में घिया, तोरी, टिंडा, परवल, कच्चा पपीता, हरा कद्दू और प्याज, इन सभी सब्जियों का सेवन मरीज नियमित रूप से कर सकते हैं। और पत्ता गोभी, लाल शिमला मिर्च, करेला, गाजर, मूली और उबले आलू, इनका सेवन हफ्ते में केवल एक बार ही करना है। फलों में सेब, नाशपाती, पपीता और अमरूद वो भी बीज निकाल कर खाना है, लेकिन ध्यान रहे कि पूरे 24 घंटे में केवल 100 ग्राम फलों का ही सेवन करना है। डेयरी प्रोडक्ट में दूध सिर्फ डबल टोन या गाय के दूध का ही प्रयोग करें। कुछ मरीज हफ्ते में एक बार पनीर खा सकते हैं या जो लोग अंडे का सेवन करते हैं वो हफ्ते में एक बार एग वाइट ले सकते हैं। और अन्य आहारों में गेहूं का दलिया, आटे की सेवई, पोहा और सूजी भी प्रयोग की जा सकती है। तो ये है kidney transplant वाले मरीजों की डाइट। और एक बात आपको ध्यान रखनी होगी कि कौन सा आहार कितनी मात्रा में लेना है, यह आपकी रिपोर्ट पर निर्भर करता है। अगर आप अपनी kidney को हमेशा के लिए स्वस्थ रखना चाहते हैं तो इसके लिए आप रोजाना व्यायाम करें और साथ ही अपने जीवन में आयुर्वेदिक चीज़ों को शामिल करें।
अगर आप अपने जीवन में आयुर्वेद को शामिल करते हैं तो इससे आपके जीवन में एक सकारात्मक बदलाव आएगा जो आपके शरीर को स्वस्थ रखने में आपकी मदद करेगा। अगर आपकी kidney में कोई भी समस्या है तो इसको अनदेखा न करें और अगर आप अपनी kidney के लिए इलाज लेना चाहते हैं तो आयुर्वेदिक इलाज सबसे सुरक्षित है, क्योंकि आयुर्वेदिक इलाज में आपकी kidney को कोई नुकसान नहीं होता। आयुर्वेदिक इलाज पूरी तरह प्राकृतिक है जो अपना काम पूरा प्राकृतिक तरीके से करता है। अगर आप kidney के लिए सबसे अच्छा आयुर्वेदिक उपचार चाहते हैं तो इसके लिए आप कर्मा आयुर्वेदा से संपर्क कर सकते हैं। कर्मा आयुर्वेदा आपको पूरी तरह प्राकृतिक इलाज देता है जिसका आपके शरीर पर कोई बुरा प्रभाव नहीं होता और आप Dialysis और kidney transplant की तकलीफों से भी दूर रहते हैं। अगर आप kidney की किसी परेशानी में हैं और अच्छा और बेहतर उपाय चाहते हैं तो आप कर्मा आयुर्वेदा से संपर्क कर सकते हैं। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। अब मैं आपसे विदा लेती हूँ और मैं फिर आऊँगी एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।